कराची शहर में बहुत कम ऐसी जगहें बची हैं जहाँ की हरियाली आज भी बरकरार है और Frere Hall उनमें से एक है। हालिया दिनों में इधर बहुत सारी तब्दीलियाँ नोटिस की गई हैं। चले आज उन पर भी ज़रा गौर करते हैं और देखते हैं क्या इसका इंफ्रास्ट्रक्चर आज भी वैसा ही है जैसे डेढ़ सौ साल पहले बनाया गया था या इसमें काफ़ी तब्दीलियाँ करी जा चुकी हैं। Let's see.
Frere Hall Sindh में इब्तदाई बरतानवी दौर से ताल्लुक़ रखता है। अठारह सौ पैंसठ में मुकम्मल हुआ Frere Hall का असल मकसद कराची के टाउन हॉल के तौर पर काम करना था और अब ये एक नुमाइश की जगह और लाइब्रेरी के तौर पर काम करता है। Frere Hall को हेनरी सेंट क्लेयर विल्किंस ने डिज़ाइन किया था, जिसे 12 उम्मीदवारों में से मुंतखब किया गया था। इमारत की ज़मीन 2000 बरतानवी हिंदुस्तानी रुपयों की लागत से ख़रीदी गई थी, जिसे W P Andrew of Scandi railway और सर फ्रेडरिक आर्थर ने अतिया किया था। हाल की कुल लागत तकरीबन एक लाख अस्सी हज़ार रुपये थी, जिसमें से दस हज़ार रुपये हुकूमत ने अदा किए, जबकि बाकी रकम Karachi म्यूनसिपलिटी ने अदा किए थे। पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस के बाद हॉल की लाइब्रेरी का नाम लियाकत नेशनल लाइब्रेरी रख दिया गया। लाइब्रेरी कराची की सबसे बड़ी लाइब्रेरियों में से एक है। इसमें सत्तर हज़ार से ज़ायद किताबों का ज़ख़ीरा है, जिनमें नायाब और हाथ से लिखे गए मसूदात भी शामिल हैं। हॉल की छतों को 1980 की दिहाई में आलमी शोहरत याफ्ता पाकिस्तानी पेंटर सादकैन ने सजाया था, जिसकी एक दीवार उन्नीस सौ सतासी में इनके इंतकाल के बाद नामुकम्मल रह गई। सादकैन के कई दीगर काम भी हॉल में पाए जाते हैं। हॉल के इस हिस्से को गैलरी सादकैन के नाम से जाना जाता है। हॉल अब बराह रास्त Karachi Municipal Corporation यानी kmc के ज़ेर इंतज़ाम है और कई फेस्टिवल की मेज़बानी करता है। Frere Hall विनीशियन गॉथिक तर्ज अमल पर बनाया गया था, जो बरतानवी और मकामी फ़न तामीर के अनासर को भी मिलाता है। दीवारों पर नक्शो निगारी और ख़ूबसूरती से बयान करदा मोज़ेक डिज़ाइन मुतअद्दिद दीवारों और सतूनों पर नज़र आते हैं। इमारत बुनियादी तौर पर मकामी पीले रंग के लाइमस्टोन से बनाई गई है, जिसमें करीबी कस्बे भोलारी से निकाले गए सफ़ेद ओलीड पत्थर का भी इस्तेमाल किया गया है। इस इमारत में लाल और सुरमई रंग के सैंडस्टोन का भी इस्तेमाल किया गया है, जो Sindh के जंगशाही कस्बे से लिए गए थे। इमारत के एक कोने में एक ऊंचा ऑक्टागोनल टावर वाक़ है, जिस पर लोहे का पिंजरा बनाया हुआ है। हॉल दो लॉन से घिरा हुआ है, जो असल में क्वींस लॉन और किंग्स लॉन के नाम से मशहूर थे, जिन्हें आज़ादी के बाद बाग़ जिन्ना या जिन्ना गार्डन के नाम से जाना जाता है। हाल ही में Frere Hall के गिर्द Sindh हुकूमत की जानिब से पिलर खड़े कर दिए गए, जिनका मकसद यहाँ गेट्स लगवा के एंट्री टिकट लगाना था। जैसे ही शहरियों की नज़र इस तब्दीली पर पड़ी तो शहरियों के एक ग्रुप ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, जिसकी वजह से अदालत हरकत में आई और हुकूमत को इस काम से रोकने का हुक्म दिया।
काम तो रुक गया, पर पिलर्स अब भी वही हैं और इमारत की डिज़ाइन के विजन को ब्लॉक कर रहे हैं। न सिर्फ ये, बल्कि इंतज़ामिया ने हॉल के खूबसूरत फवारों के गिर्द जंगले लगा दिए हैं और उसके ऊपर चमकदार झंडियाँ लगा के हॉल के डिज़ाइन एस्थेटिक्स को नुकसान पहुँचाया है। इस सब के साथ यहाँ आने वाले शहरी कचरा फेंकने से बाज नहीं आते और लॉन्स में जगह जगह प्लास्टिक शॉपर्स और जूस के डब्बे फेंक देते हैं। डेढ़ सौ साल पुरानी इस इमारत की हिफाजत हुकूमत ही नहीं बल्कि यहाँ के मुकीम शहरियों की भी जिम्मेदारी है। मैं हूँ वासिल ज़की और आप देख रहे हैं Samandar Kinaray.